हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल study time में। तो दोस्तों, Jammu Kashmir के जिन बच्चों ने अभी 10th के एग्ज़ाम दिए हैं या फिर वो बच्चे जिन्होंने अभी प्राइवेट एग्ज़ाम दिए हैं और 11th में जाने की तैयारी में हैं, तो उनके लिए ये मैं एक बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आया हूँ उनकी आगे की जर्नी के लिए। तो वीडियो बेहद ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है दोस्तों। चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहली चीज़ मैं आपको ये बताऊँगा दोस्तों कि जब तक भी हमारी 10th तक की जर्नी होती है, जो हम 10th class तक पढ़ते हैं, तो होता क्या है कि एक पढ़-, पढ़ाई का स्ट्रक्चर अलग होता है। जब हम 11th and above जाते हैं तो पढ़ाई का स्ट्रक्चर बदल जाता है। तो एक्चुअल होता क्या है कि जैसे अभी आप 11th में जाने वाले होंगे, आपको बहुत सारे आपके रिलेटिव्स या फिर इवन आपके पेरेंट्स भी बोलेंगे कि नॉन मेडिकल स्ट्रीम लो या फिर मेडिकल लो या फिर बी कॉम लो, कॉमर्स स्ट्रीम लो। तो दोस्तों इस समय आपको ध्यान देना है, because जो चीज़ अभी आप चुनोगे वो आपका फ्यूचर डिसाइड करेगी। अगर तो आपका मैथ, साइंस, बायोलॉजी ये सब चीज़ें अच्छी हैं तो आप मेडिकल नॉन मेडिकल के लिए जा सकते हो और कॉमर्स के लिए जा सकते हो। लेकिन अगर आपका मैथ और साइंस अच्छा नहीं है तो आपको वहाँ जाके बाद में पछताने से अच्छा है कि आप आर्ट्स सब्जेक्ट ले सकते हो। वो ज़माना चला गया जब कहा जाता था कि मेडिकल नॉन मेडिकल वाले बच्चे जो हैं वो होशियार होते हैं और बाकी नालायक होते हैं, वो समय चला गया। अभी क्या है कि जो भी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं वो arts stream, medical stream, non medical stream सबके लिए ऑलमोस्ट बराबर रहती हैं। तो वो समय नहीं है कि जब ये सब चीज़ें चलती थी। बेसिकली आपको देखना ये है कि जो आपका फ्यूचर है उसमें आप कौन से सब्जेक्ट लेके अच्छे से परफॉर्म कर सकते हो। इवन अगर आपके रिलेटिव्स या पेरेंट्स आपको फोर्स करते हैं तो आप उनको समझाइए कि ये चीज़ मेरी अच्छी नहीं है, मैथ अच्छा नहीं है, तो मैं नॉन मेडिकल लेके 11th में फेल होके बैठ जाऊंगा तो क्या फ़ायदा। ठीक है दोस्तों, तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए। मेरे हिसाब से जो आपके सब्जेक्ट अच्छे हैं, जिनमें आप अच्छे से परफॉर्म करते हो, उसी हिसाब से आपको 11th में स्ट्रीम चुननी चाहिए। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।